Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, जैसा कि हम लोग यूपीपीएससी 2020 के geography के जो सेकंड पेपर हैं उसके क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में देख लेते हैं किस प्रश्न को हम लोग यहाँ पे डील करने वाले हैं। तो आज का प्रश्न यहाँ पे explain availability and potentiality of water resources in India. Bharat में जलीय संसाधनों की उपलब्धता एवं संभाव्यता को स्पष्ट कीजिए। तो आपसे यहाँ पे India में पूछ रहा है कि India में जो water resources है उसकी क्या availability है, ठीक है। टोटल वाटर रिसोर्स की availability क्या है, उसकी क्या potentiality है, क्या हम वाटर रिसोर्स को बढ़ा सकते हैं या उसको कैसे हम availability को बढ़ा सकते हैं, या क्या हमारी संभावनाएँ हैं फ्यूचर में वाटर रिसोर्सेज का। तो इन सारी चीज़ों को यहाँ पे आपको डिस्कस करना है। तो यहाँ पे आप अपने आ, सोच के आप बताओ कि क्या यहाँ पे डिस्कस करेंगे। Availability and potentiality of water resources पूछ रहा है। तो यहाँ पे आपसे यह नहीं पूछ रहा है कि जो India में किस टाइप की रिवर्स हैं या रिवर की पॉल्यूशन क्या है या ग्राउंड वाटर की के लेवल क्या है, इस टाइप के क्वेश्चन यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे ओवरऑल वाटर रिसोर्सेज की बात कर रहा है। ओवरऑल वाटर रिसोर्सेज में यहाँ पे सरफेस वाटर भी हमारे आ जाएंगे, ग्राउंड वाटर भी आ जाएंगे। तो ग्राउंड वाटर और सरफेस वाटर दोनों की availability क्या है India में और उसके potentiality क्या है, ये दोनों ही टॉपिक को आपको यहाँ पे डिस्कस करने हैं। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे काफ़ी डेटा और फैक्ट को यहाँ पे पुटअप करने पड़ेंगे availability के संदर्भ में और potentiality के संदर्भ में। तो देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे हम लोग डील करते हैं। पहले इंट्रोडक्शन पार्ट में हम थोड़ा सा ओवरव्यू देंगे कि हमारी वाटर रिसोर्सेज किस टाइप की रिसोर्सेज है। तो वाटर रिसोर्सेज एक तरह से हमारी रिन्यूएबल रिसोर्सेज है, ठीक है। ये हमारी रिन्यू होते रहते हैं वाटर साइकिल के आ, के बेसिस पे। और पूरे अर्थ में आप देखोगे तो 75% जो अर्थ की एरिया है वो वाटर से कवर है। फिर भी हमारे मेजर पार्ट ऑफ वर्ल्ड और इंक्लूडिंग India में भी बहुत सारे पार्ट में या वाटर स्कार्सिटी देखने को मिलती है। तो इतने सारे वाटर की availability होने के बावजूद भी हमारी वाटर स्कार्सिटी देखने को मिलती है। क्यों? क्योंकि क्वालिटी ऑफ जो वाटर्स हैं वो हमारी आ, नहीं मिलते हैं और मिलते भी हैं तो एक तरह से अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है। तो जैसे ही अदर हमारे रिसोर्सेज के अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है, वैसे ही हमारी जो वाटर रिसोर्सेज है उसका भी अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है और क्वालिटी ऑफ जो वाटर्स है वो हमारे सब जगह अवेलेबल नहीं है। इसी कारणवश हमारी वाटर स्कार्सिटी बहुत जगह खासकर India में भी बहुत सारे पार्ट में देखने को मिलती है। तो ये आप ऐसे इंट्रोड्यूस इसको कर सकते हैं।
अब टोटल वाटर availability की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो हमारी, जैसे मान लो डिमांड और सप्लाई है तो सप्लाई साइड में वाटर की availability कैसे होती है? हमारी मेजर जो सोर्स होती है वो हमारी रेनफॉल होती है, ठीक है। रेनफॉल के थ्रू ही हम वाटर हमारे पास अवेलेबल होते हैं। तो India की बात करेंगे तो India जो ग्लोबल रेनफॉल का फोर परसेंट, ठीक है, ग्लोबल रेनफॉल का फोर परसेंट India में रेनफॉल होते हैं। लेकिन India की रैंक आप देखोगे पर पर्सन पर ईयर वाटर के availability के संदर्भ में तो बॉटम में आपको देखने को मिलेंगे वन थर्टी थर्ड हमारी रैंक है India की। ये सारी डेटा जो है हम लोग एनसीईआरटी की बुक से उठाए हुए हैं, ठीक है। तो रिलायबल डेटा है, इसको आप कहीं भी आप पुट कर सकते हो। तो India रिसीव क्या करता है, four percent global rainfall India receive करता है, लेकिन पर पर्सन पर ईयर हमारी जो रैंकिंग है वाटर रिसोर्सेज के संदर्भ में वो हमारी बॉटम में है, वन थर्टी थर्ड रैंक है। और वैसे आप देखो कि India रिसीव करता है एवरेज जो रेनफॉल है वो 114 centimetre rainfall per year, average rainfall पूरे India में। तो ये बहुत ही ज़्यादा हाईएस्ट है, क्योंकि आप देखोगे इजराइल में तो 10 से 20 सेंटीमीटर के आसपास वहाँ पे रेनफॉल होती है, फिर भी वहाँ पे वाटर की availability अच्छी खासी है। India में इतनी ज़्यादा रेनफॉल होने के बावजूद भी हमारे पास वाटर स्कार्सिटी देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये भी डेटा आप ध्यान रखना। और वैसे रेनफॉल में आप देखोगे पूरे India की रेनफॉल को आप अकाउंट करोगे तो यहाँ पे आप देखोगे टोटल रेनफॉल जो हमारी अवेलेबल है वो हमारी है फोर थाउजेंड क्यूबिक किलोमीटर, ठीक है। इतनी रेनफॉल हमारे एक ईयर में पूरे India में होती है। और इन चार हज़ार क्यूबिक किलोमीटर्स में आप देखोगे तो इनमें से सिर्फ हम एक हज़ार आठ सौ उनहत्तर, ठीक है, one eight six nine cubic kilometre ही हम सेव कर पाते हैं, ठीक है, इसको बचा पाते हैं। मान लो हमारे चार हज़ार क्यूबिक किलोमीटर की रेनफॉल हुई तो हम कुछ रिवर में, डैम में, ठीक है, ग्राउंड वाटर रिचार्ज करके, रेन वाटर हार्वेस्टिंग करके हम क्या करते हैं, सिर्फ एक हज़ार आठ सौ उनहत्तर क्यूबिक किलोमीटर ही बचा पाते हैं। बाकी हमारे जो वाटर होती है वो हमारी ओशियन में चली जाती है। और जो हम बचा पाते हैं एक हज़ार आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर, इसमें से सिक्सटी परसेंट ही हम यूज कर पाते हैं, ठीक है, सिक्सटी परसेंट ही हम यूज कर पाते हैं। यानी कि यूजेबिलिटी हमारी आप देखोगे तो ग्यारह सौ बाईस cube, cubic kilometre water resources की है यूजेबिलिटी। और इसमें से भी आप देखोगे तो 90 परसेंट जो इस वाटर का यूज हम क्या करते हैं, इरिगेशन पर्पज़ के करते हैं। और इरिगेशन में हमारी इनएफिशिएंट यूटिलाइजेशन होती है। हम आ, जो हमारी डेवलप्ड कंट्री है या हमारे चाइना से रेफरेंस आप देखोगे तो इरिगेशन में जितनी वाटर यूज होती है उनके, उनसे हम तीन से चार गुना वाटर हम यूज करते हैं सेम प्रोडक्शन के लिए। तो हमारे पास इरिगेशन में बहुत ज़्यादा वाटर का यूज करते हैं, वो भी हमारे इनएफिशिएंट वाटर की यूसेस हैं। इसीलिए आप देखोगे 2025 में हमारे पास बहुत सारे India के जो पार्ट हैं वहाँ पे कंप्लीट वाटर स्कार्सिटी देखने को मिलती है।
तो यहाँ पे वाटर availability बहुत ज़्यादा है, लेकिन उसको हम सेव नहीं कर पा रहे हैं और उसका अच्छे से यूटिलाइज नहीं कर पा रहे हैं और इसी कारणवश हमारे पास वाटर स्कार्सिटी देखने को मिलती है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा कि वाटर स्कार्सिटी देखने को मिलती है, availability की यहाँ पे बात कर रहा है। तो हमारे availability में आप बोल सकते हो ये हमारे डेटा है। इसके अलावा आप बता सकते हैं कि जो जो हमारे नदर्न India है, नदर्न India में जो गंगा की जो बेसिन है और हमारे ब्रह्मपुत्रा के बेसिन है, वो हमारे पेरेनियल सोर्स ऑफ हमारे सोर्स हैं, क्योंकि वहाँ पे हिमालयन सोर्स है, हिमालयन सोर्स से जो भी रिवर आ रही है वो बारह महीने वहाँ पे पानी रहता है। लेकिन सदर्न India में हमारे पास जो मानसून के अलावा जो मंथ होते हैं वहाँ पे वाटर स्कार्सिटी ज़्यादा देखने को मिलती है, क्योंकि वहाँ पे रिवर की जो है पेरेनियल नेचर नहीं है और वहाँ पे हम जो एक कलेक्ट करते हैं वाटर का वो हमारी उतनी ज़्यादा बचती नहीं है, ठीक है। तो वहाँ पे वाटर स्कार्सिटी हमारे सदर्न India में ज़्यादा देखने को मिलती है। वैसे क्वालिटी ऑफ वाटर आप देखोगे तो नदर्न India में भी हमारी कम है। तो हमारी वाटर availability के बारे में यहाँ कुछ आप लिख सकते हैं। इसके बाद हमारे potentiality की बात करें तो हमारी potentiality तो आप देख सकते हैं कि वाटर की availability यानी टोटल वाटर हमारे पास बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन उसका हम बहुत ही कम उसको सेव कर पाते हैं, बाकी हमारी ओशन में चली जाती है। जो हम सेव करते हैं वो भी हमारी क्वालिटी ऑफ वाटर वो हमारी मैनेज नहीं होती है। तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि जो वाटर की potentiality है वो हमारी एक तरह से और ज़्यादा मिलने में नहीं, यहाँ पे सेविंग करने में है, ठीक है। सेविंग और एफिशिएंट यूज यदि हम करते हैं water resources का तो हमारे जो वाटर की रिसोर्सेज है वो हमारी इंक्रीज हो जाएंगे। और वैसे ही India में बहुत ज़्यादा लार्ज कोस्ट लाइन है, हमारे पास 7,516 किलोमीटर के आसपास हमारी कोस्ट लाइन है और ओशियन से हम वाटर कोस्ट लाइन के किनारे हम वाटर ट्रीटमेंट प्लांट हम यदि इंस्टॉल करते हैं तो उससे हमारे पीने के पानी हम वहाँ पे जुगाड़ कर सकते हैं। लेकिन वाटर ट्रीटमेंट जो प्लांट हैं यानी कि मैरिन से हम आ, जो पीने की योग्य पानी बनाएंगे वो हमारी क्वाइट एक्सपेंसिव होते हैं। तो ये हमारे एक्सपेंसिव चीज़ों पर ध्यान न दे के जो भी हमारे रेन वाटर्स जो हमारी वाटर मिले हुए हैं उसी को हम सेव करके आ, सेव करने के पास बहुत सारे तरीके हैं, हम डैम भी बना सकते हैं, ठीक है, वाटर हार्वेस्टिंग कर सकते हैं और जो भी हमारी पानी है वो हमारी गंदे हो गए हैं उसको रिसाइकिल कर सकते हैं। रिसाइकिल पानी को हम इरिगेशन के पर्पज़ के लिए यूज कर सकते हैं, ठीक है, बाथिंग के लिए यूज करते हैं, कर सकते हैं, क्लीनिंग के लिए यूज कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों को रिसाइकिल करके वाटर को सेव करके और हमारे एग्रीकल्चर में वाटर एफिशिएंट टेक्नोलॉजी का यूज करके हम उसके वाटर के कंजप्शन को घटा के हम यहाँ पे water resources की availability है उसको हम बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारे तरीके हैं वाटर की रिसोर्सेज की availability को बढ़ाने के लिए। और रही बात यहाँ पे अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ जो वाटर के रिसोर्सेज है तो उसके लिए भी हम यहाँ पे आ, जो रिवर लिंकिंग भी कर सकते हैं। लेकिन रिवर लिंकिंग यदि ज़्यादा कॉस्टली है तो सब जगह हमारी आ, आप बोल सकते हो कि जहाँ पे रेनफॉल हो रही है, कैच टू रेन हमारी स्कीम चलाई जा रही है, तो इन सब चीज़ों को करके हम रेन जो water resources हैं उसको हम बढ़ा सकते हैं।
तो ये रहा दोस्तों इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ हमारे पॉइंट्स जो हम लोग डिस्कस किए हैं। यदि इस पॉइंट इसके अलावा आपके दिमाग में कोई भी पॉइंट्स यदि आते हों तो आप प्लीज़ कमेंट करके उसको शेयर कीजिएगा और कमेंट करके ये भी आप बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी। तो आज के लिए बस नहीं दोस्तों, thank you for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.